आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आइए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है select the option that is the passive form of the given sentence. ठीक है दोस्तों, हमें एक sentence गिवन है, हमें उस sentence को एक्टिव फॉर्म में गिवन है और हमें उसको पैसिव फॉर्म में चेंज करना है और करेक्ट ऑप्शन को टिक करना है। तो आइए जो sentence गिवन है वो पढ़ लेते हैं। The principal gave her a warning about coming late to school every day. ठीक है दोस्तों, ये हमारा गिवन है। दोस्तों हमें जब एक्टिव और पैसिव में चेंज कर रहे होते हैं हमें उन चीज़ों का पता होना चाहिए। जैसे सब्जेक्ट होता है, एक, एक होता है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट तो वो ना इंटरचेंज हो जाते हैं जब हम एक्टिव से पैसिव में करते हैं। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट आ जाता है पहले और उसके बाद आ जाता है आपका सब्जेक्ट। अब हम इस क्वेश्चन की बात करें तो इस क्वेश्चन में हमारा सब्जेक्ट क्या है हम पहले ये देख लेते हैं और हमारा ऑब्जेक्ट क्या है हम ये भी देखेंगे। तो अगर हम बात करें, हमारा सब्जेक्ट है इस क्वेश्चन में द प्रिंसिपल। द प्रिंसिपल हमारा इसमें है सब्जेक्ट और हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट है हमारा हर। अब जब हम एक्टिव से पैसिव चेंज में फॉर्म कर रहे हैं तो वर्ब की फॉर्म में भी चेंज होता है, तो वो जो फॉर्म में चेंज होगा वो देख लेते हैं। तो दोस्तों जहाँ हम ऑप्शन में देख रहे हैं, क्वेश्चन में देख रहे हैं, गेव लिखा हुआ है आपको दिख रहा है, तो गेव आपका चेंज हो जाता है वॉज गिवन में। गेव आपको चेंज हो जाएगा वॉज गिवन के अंदर। अब जो भी कंडीशन, जो भी ये जो कंडीशंस मैंने आपको बताई हैं, जिस भी ऑप्शन में साइड बैठेंगी ये वही उसका राइट आंसर होगा। तो अगर हम ऑप्शन फोर पढ़ें कि she was given a warning about coming late to the school every day by the principal, तो दोस्तों इसमें कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है क्योंकि बाकी का स्टेटमेंट तो सेम रहेगा, गेव वॉज गिवन हो जाएगा और ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट चेंज हो जाएंगे, इंटरचेंज हो जाएंगे। तो दोस्तों ऑप्शन फोर में सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं, तो option four will be the right answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।